MUNDARI STUDY YouTube Channel की ओर से सबको हार्दिक जोहार। आज चर्चा करते हैं मुण्डाओं का भौगोलिक स्थिति। झारखंड प्रांत में मुंडा जनजाति अन्य मुख्य जनजातियों में से एक है। यह एक वृहद समुदाय के रूप में छोटानागपुर प्रमंडल में निवास करती है। छोटानागपुर प्रमंडल में मुंडा जनजाति के आगमन के संबंध में श्री शरद चंद्र राय ने अपनी पुस्तक the Mundas and their country 2012 में लिखा है कि मुंडा लोग सबसे पहले भारत के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित नदी, घाटी एवं पहाड़ी दर्रों के आसपास निवास करते थे। ऋग्वेद, रामायण तथा महाभारत आदि ग्रंथों के आधार पर श्री राय मुंडाओं के भ्रमण के बारे में बताते हैं कि आर्यों द्वारा मुंडाओं को पूरब की ओर खदेड़ दिए जाने पर वे उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में जा बसे। फिर उत्तरी भारत के दक्षिण भाग से बुंदेलखंड होते हुए मध्य भारत की ओर बढ़े। फिर वे राजपूताना तथा उत्तर पश्चिमी भारत में बसे। बाद में आधुनिक रोहिलखंड, अवध और रोहतासगढ़ होते हुए आए और अंत में झारखंड प्रांत के छोटानागपुर प्रमंडल में आकर ऐसे स्थान में बसे जो रांची, हजारीबाग तथा पलामू जिले को पृथक करता है। इस स्थान को शेखरभूम कहते हैं। संभवतः वहीं से वे लोग उमेडंडा होते हुए सुतियाम्बेगढ़ आए। सुतियाम्बेगढ़ रांची जिला अंतर्गत जिला मुख्यालय से लगभग 16 किलोमीटर उत्तर में अवस्थित है। यह गढ़ मुंडाओं की प्रशासनिक, सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक व्यवस्था का केंद्र बिंदु था, जिसके अवशेष अभी भी देखने को मिलते हैं। छोटानागपुर में धीरे धीरे मुंडाओं की जनसंख्या में वृद्धि होती गई और वे नए सुरक्षित निवास स्थान की खोज करते गए। इसी क्रम में मुंडा वंशज के दो भाई चुटू हड़ाम और नागू हड़ाम के नेतृत्व में वे रांची जिला अंतर्गत डमडागाड़ा नदी के समीप पहुंचे। उन्होंने नदी की धारा में बहते हुए एक लकड़ी के कुंदे के सहारे नदी को पार किया।
लकड़ी के उस कंधे में छेद था। उसी छेद में एक चूहा था। चूहे को देखकर उस, उसे उन्होंने शुभ लक्षण माना और उसी नदी के किनारे अपना बसेरा बसा लिया। इस स्थान का नाम परिवर्तन होकर चुटिया हो गया। किंतु कालांतर में चुटिया छोटा हो गया और नागू नाग। इन दोनों भाइयों के नाम से छोटानागपुर नाम पड़ा। इसके पहले लोग छोटानागपुर को हीरा नागपुर के नाम से जानते थे। सुरक्षित निवास स्थान की खोज में कुछ लोग खूंटी अनुमंडल के अंतर्गत मारंगहादा के निकट तिलमा गाँव में बसे। उनमें से एक दल माझिया मुंडा के नेतृत्व में तमाड़ पहुँचा और तमाड़ के निकट उन्होंने माझीडीह गाँव बसाया। माझीडीह से चलकर रंका मुंडा के नेतृत्व के कुछ लोग उलीहातू, जो आड़की प्रखंड के अंतर्गत है, में जाकर बस गए। यही लोग धरती आबा बिरसा मुंडा के वंशज थे। कालांतर में तमाड़ से मुंडाओं का एक दल सिंहभूम चला गया और वहाँ जाकर वे हो कहलाए। एक दल शेखरभूम से ही अलग होकर दामोदर नदी के पार समतल क्षेत्र में जा बसा, वे संताल कहलाए। देशांतर गमन के क्रम में यदि देखा जाए तो मुंडा लोगों ने अपने रहने के लिए नदी के किनारे, झरने के समीप, पहाड़ पर्वतों से घिरा शांत एवं एकांत स्थानों को ही पसंद किया है, जहाँ उन्हें दैनिक जीवन में आवश्यक वस्तुओं की उपलब्धि आसानी से हो जाती थी। नदी तथा झरने से उन्हें पानी मिलता था। जंगलों से कंद, मूल, फल, साग, सब्जी इत्यादि खाद्य पदार्थ के अलावा जलवान की लकड़ी, मकान बनाने की लकड़ी, जड़ी बूटी इत्यादि सुगमता से मिल जाया करता करते थे। जंगलों के बीच रहकर उन्हें जंगली जानवरों के साथ मुकाबला भी करना पड़ता था और उनका वे शिकार भी करते थे।
शिकार में मारे गए जानवरों को वे आहार के रूप में खाते थे। धीरे धीरे उन्होंने जंगल, झाड़, नदी, नाला साफ करके खेती लायक जमीन बनाई और उस पर वे खेती करने लगे। इस प्रकार से मुंडाओं का जीवन हमेशा संघर्षमय रहा है और प्रकृति की गोद में ही पला है। यही कारण है कि प्रकृति की सरलता इनके स्वभाव में भी पाई जाती है। वर्तमान समय में मुंडा जनजाति के लोग गांवों या टोलों में स्थायी रूप से निवास करते हैं। इनके गांव या टोले प्रखंड मुख्यालय से सुदूर पहाड़ी एवं जंगली इलाकों में बसे आज भी देखने को मिलते हैं। इनके गांव तक जाने के लिए नदी, नाला, पहाड़ी, दुर्गम मार्गों से गुजरना पड़ता है। किंतु सरकार द्वारा चलाए जा रहे विभिन्न विकास कार्यक्रमों के क्रियान्वित होने से धीरे धीरे उनकी भौगोलिक पृथकता में कमी आ गई है और बाहरी लोगों से भी उनका संपर्क बढ़ गया है। जनसंख्या। जनसंख्या की दृष्टिकोण से झारखंड की जनजातियों में मुंडा का तीसरा स्थान है। सन 2011 ईस्वी के जनगणना अनुसार मुंडा जनजाति की जनसंख्या करीब बारह पॉइंट दो नौ लाख है। भाषा। मुंडा जनजाति की भाषा मुंडारी है, जो ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। वे अपनी भाषा को होड़ो जागर कहते हैं। इस मुंडा भाषा के अंतर्गत संताली, हो, खड़िया, उसरी, बिरहोरी आदि बोलियां आती है। यह भाषा अन्य बोलियों की अपेक्षा अधिक क्लिष्ट है। इस बदलते परिवेश में अभी अपनी मौखिक विशेषताओं को मुंडाओं ने अक्षुण्ण रखा है। लेकिन क्षेत्र विशेष के आधार पर इस भाषा पर बाह्य प्रभाव में कमी बेशी हुई है। मुंडारी क्षेत्र को चार भाषा परिक्षेत्र में विभाजित किया जा सकता है। हांसदा, नागोरी, तमाड़िया और केरो मुंडारी। हांसदा मुंडारी खूंटी जिला के खूंटी, मुरहू और अड़की प्रखंड तथा पश्चिम सिंहभूम जिले के बंदगांव, सरायकेला, खरसावां जिले के कुचाई तथा खरसावां प्रखंड के मुंडाओं द्वारा बोली जाती है। इसी बोली में मुंडा भाषा की मौलिकता छिपी हुई है। इस क्षेत्र में अभी भी ऐसे गांव मिलेंगे जहां के अशिक्षित मुंडा अपनी बोली के अलावा अन्य बोली से परिचित ही नहीं है। दूसरी नागरी मुंडारी है जो खूंटी जिले के कर्रा, तोरपा, रुनिया और रांची जिले के लपुंग तथा सिमडेगा जिले के बानो, कोलेबिरा तथा उड़ीसा राज्य के सुंदरगढ़ इलाके के मुंडाओं में प्रचलित है। इस क्षेत्र की मुंडारी बोली की विशेषता यह है कि इसमें सादनी या नागपुरी बोली का सम्मिश्रण है। तीसरा तमाड़िया मुंडारी है जो रांची जिला अंतर्गत तमाड़, बुंडू और सोनाहातू प्रखंड तथा खूंटी जिला अंतर्गत अड़की प्रखंड के पूर्वी क्षेत्रों में बोली जाती है। इस क्षेत्र में बांग्ला तथा बांग्ला मिश्रित पंचपरगनिया बोली की प्रधानता है प्रधानता है। इसलिए इस क्षेत्र की मुंडारी में बांग्ला का पुट मिलता है। चौथी है केरो मुंडारी जो रांची शहर के आसपास रहने वाले मुंडा तथा उरांव जनजातियों द्वारा बोली जाती है। इसमें र ध्वनि की प्रधानता पाई जाती है। इसलिए इसे केरो मुंडारी कही गई है। उरांव जनजातियों द्वारा मुंडारी बोलने की पुष्टि हाफमैन ने भी इनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका में की है। आज के शिक्षित मुंडा युवक युवतियां अपनी भाषा को भूलते जा रहे हैं। मुंडा समाज में जो लोकगीत, लोक कथाएं इत्यादि है वे सिर्फ अशिक्षित मुंडा युवक युवतियों के कंठ में सुरक्षित है। लेकिन कब तक सुरक्षित रह पाएंगे? लोक जीवन के अस्तित्व को बचाए रखने में लोकगीत और लोक कथाएं का विशेष योगदान है। इसलिए इसकी रक्षा अनिवार्य है।
डब्ल्यू जी आर्चर की पुस्तक मुंडारी दुरांग, मुंडा दुरांग, मुंडा गीत और श्री जगदीश त्रिगुणायत की बांसुरी बज रही सोसोबोंगा तथा मुंडा लोक कथा संग्रह नामक पुस्तक मुंडारी लोक गीतों और लोक संस्कृति को विलुप्त होने से बचाने में बड़ी कारगर साबित हुई है।